दोसो जॉन डन के बारे में हम सब जानते हैं कि जॉन डन किस तरह के पॉइट है उन्होंने एक पोएम लखी थी A Lecture Upon The Shadow यानि वो आप परचाई के बारे में बताएंगे वो जब किसी चीज़ के बारे में बताने लगते हैं तो ऐसे ऐसे comparison करते हैं जो दुनिया में कहीं पर exist नहीं करते हैं चलिए इस पोएम को शुरू करते हैं बड़ी खुबसूरत पोएम है लेकिन पोएम को शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जो lovers होते हैं जो लड़का लड़की आपस में प्यार करते हैं दुनिया को लगता है कितना प्यार है दोनों के बीच में लेकिन प्यार के साथ साथ एक चीज़ और होती है जो दुनिया को दिखती नहीं है वो है परिशानी प्यार अपने साथ परिशानी लेकर आता है यही इस पोयम की में थीम है हम लोग पोयम शुरू करते हैं पहली ही लाइन का पहला ही शब्द है stand still यानि सीधी खड़ी हो जाओ शायद वो अपनी beloved को बोल रहे है जो उनके साथ में चल रही है वो बोलता है कि सीधी खड़ी हो जाओ सीधी खड़ी हो जाओ hello मत बिलकुल भी I will read to thee मैं तुमारे लिए कुछ पढ़ता हूँ या फिर कुछ बताता हूँ तुमें a lecture तुमें एक lecture देता हूँ love प्यार के बारे में एक lecture in love philosophy जो प्यार की philosophy होती है न उसके बारे में बताता हूँ जो बड़ी कूपसूरत चीज लगती है न प्यार उसके धागे उधरेंगे यहाँ पर John Dunn वो बोलता है these three hours that we have spent कि तीन घंटे से हम लोग एक साथ एक साथ एक दूसरे के साथ में time spend कर रहे है वो अपने beloved को बोल रहे है कि तीन घंटे से हम दोनों साथ साथ चल रहे हैं दूप में walking here शायद किसी पार्क में या फिर कहीं पर ऐसी जगे जहाँ पर lovers गूमते हैं वहाँ पर walk कर रहे है two shadows went along with us कहते हैं कि हमारे साथ साथ तुमने note किया कि दो shadows भी चल रहे हैं यानि हमारी परच्छाई जो धूप में सूरज हमारे सिर पर है उससे बन रही है which we ourselves produced इस line का मतलब यह है कि उन परच्छाईयों को हमी ने बनाया है जैसे इनसान के साथ साथ परच्छाई अपने आप बन जाती है न वैसे प्यार के साथ साथ problems अपने आप बन जाती है कोई भी प्यार ऐसा नहीं होता जिसमें problem ना हो ऐसा कोई प्यार नहीं होता जिसकी जिन्दगी बहुत smoothly चल रही हो ऐसा कुछ नहीं होता, problems आती ही है जैसे हम चलते जा रहे हैं तो हमारी परच्छाईयां भी साथ के साथ चलती जा रही है वैसे ही प्यार जब चलता जाता है वैसे वैसे उसकी problems भी उसकी साथ में चलती जाती है और time के साथ साथ वो problems बड़ी होती जाती है जिसे वो परचाईयां बड़ी होती जाती न वैसे वैसे यहाँ पर जांडन बोलते हैं बट लेकिन नाव दा सन इस जस्ट अबाव अहेड कि जो सूरज है वो ठीक हमारे सिर के उपर है सिर के उपर जब सूरज आता है तो क्या होता है परचाईयां छोटी हो जाती है आगे वो बोलते है हम लोग अपनी ही परचाईयों पर पैर रखकर चल रहे हैं दोस्तों यहाँ पर ट्रेड का मतलब है पैर रखकर चलना किसी चीज़ पर तो हम लोग अपनी ही परचाईयों पर पैर रखकर चल रहे हैं And to brave clearness, all things are reduced. इस लाइन का मतलब ये है कि सूरज सिर पर है, परचाईयां छोटी है, तो हमारी परिशानिया भी कम है. मतलब, सारी चीजे अभी कम है. So wilds or infant loves did grow. दूसरे यहाँ पर love को infant love कहा गया है. जो नवजात बच्चा होता है, उससे compare किया गया है, कि जैसे छोटा बच्चा होता है, जो अभी अभी पैदा हुआ होता है, वैसे ही हमारा प्यार है अभी. ठीक है? अभी ये grow करेगा. अभी इसमें परिशानिया शुरू होगी. Disguises did. Disguises का मतलब होता है भेज बदल कर. परिशानिया हमारे जिन्दगी में अभी भेज बदल कर आएगी. And shadows flow from us. इन shadows की तरह ही, वो परिशानिया हमसे आगे भागने की कोशिच करेंगी. देखो ये परिशानिया जो है, ये हमने खुदने बनाई है. कैसे बनाई है? And or cares. जो हम एक दूसरे की परवा करते हैं न, वो परवा की साथ साथ परिशानिया भी आती है. But now, लेकिन अभी तक, it is not so, ऐसा नहीं हुआ है, that love has not attained the highest degree. कि हमारे प्यार ने एकदम highest degree को attain कर लिया हो, which is still diligent. जो कि अभी diligent है, महनत कर रहा है, last other see, कि लोग उसे देख सकें, हमारे प्यार को देख सकें. लेकिन जैसे ही, we shall new shadows, कि हमारी नई shadows बनने लगेगी, जैसे ही सूरज रहलेगा, direction बदलेगा, सूरज अपनी direction बदलेगा, तो नई shadows, यानि कि नई परिशानिया शुरू हो जाएगी हमारे प्यार में. Make the other way का मतलब, नए तरीके से, नए रास्ते से परिशानिया शुरू हो जाएगी. As the first word made to blind, यहाँ पर इस line का मतलब यह है, जॉन डन बोलते हैं कि पहले, जो हमारी प्यार की situation थी, जिसमें कोई परिशानिय नहीं थी, हम अपनी shadows के उपर खुदी चल रहे थे, वो सब तो लोगों को बेवकूब बनाने के लिए थी. As the first word made to blind, उन लोगों को blind यानि बेवकूब बनाने के लिए थी. कि हमारा प्यार तो बहुत ही smooth चलता है, हमें कोई परिशानिया नहीं है, हमें कोई दिक्कते नहीं हैं, ये तो लोगों बेवकूब बनाने के लिए थी. असली परिशानिया तो सूरज की direction change होने से, नई परिशाईयां बनने से, परिशाईयों के लंबी होने से शुरू हुई है, यानि कि नई problems अब शुरू हुई हैं हमारे प्यार में. Others, these which come behind, will work upon ourselves and blind our eyes. अब तो चीज़े बहुत बदल गई है, अब तो हर चीज़ बदल गई है, अब तो खुद ही हमें अब reality देखनी पड़ रही है, पर आगे जॉन डन बोलते है, if our love is faint, कि हमारा प्यार जब वक्त की साथ साथ फीका पड़ जाएगा, and westwardly decline, westwardly decline का मतलब सूरज जो west की तरफ, पस्चिम की तरफ डूपता है, उसकी साथ मैं compare किया गया है, जैसे सूरज रूपता है, वैसे decline हो जाएगा हमारा प्यार, तब क्या होगा, to me, thou, false, resign, तो हम दोनों भी एक दूसरे को धंक से देखनी पाएगे, जैसे जैसे प्यार फीका पड़े या, जैसे जैसे अंधेरा बढ़ता जाएगा, वैसे वैसे, हम दोनों एक दूसरे को देख नहीं पाएगे, ऐनुए का मतलब, पहले जैसे मैं तुम्हें देखा करता था, वैसे नहीं देख पाऊँगा, अब मैं तुम्हें अलग नजरीय से देखना शुरू कर दूगा और तुम भी मुझे अलग नजरीय से देखना शुरू कर दोगी जो हम प्यार करते थे एक दूसरे से जो प्यार जताते थे बुलते हैं जांडन कि उसकी बाद में क्या होगा and I to thee mine actions shall disguise कि मैं अपने actions तुम्हारे लिए बदल लूँगा उस वक्त जिस वक्त ये problem शुरू होगी life के अंदर हम दोनों का स्वभाव एक दूसरे के लिए बदल जाएगा the morning shadows wear away जो सुभा के वक्त जो परचाईया थी वो तो अब मिट गई और नई परचाईया बनना शुरू हो गई but these grow longer all the day वो परचाईया तो चली गई लेकिन ये जो दूसरी परचाईया दूसरी problem शुरू होई है life के अंदर वो धीरे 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 all the day का मतलब पूरी life में वो बढ़ती ही चली जाएंगी बढ़ती ही चली जाएंगी अब तो वो बढ़ी होती ही चली जाएंगी ऐसे नहीं होगा कि सूरत सिर पे वापस आ जाए और परिशानिया चोटी हो जाए अब तो परिशानिया बढ़ती ही चली जाएगी lifetime तक यहां पर जॉन डन कमाल की बात बोलते हैं लब दो ऐसी चीज है जो हमेशा ग्रो करती रहती है और full of constant light एक ऐसा तारा सितारा होती है प्यार एक ऐसी चीज होती है जो एक ऐसे तारे की तरह होती है जो हमेशा चमकता रहता है कि प्यार अलग-अलग स्टीजस से गुदरता है पहले worst minute में, फिर afternoon में और फिर रात के वक्त परिशानिया बढ़ती है लेकिन परिशानियों को overcome करता करता प्यार भी बढ़ता है ये तो आपके प्यार पर depend करता है कि वो परिशानियों को overcome कर पाता है कि नहीं दो lovers की life में हमेशा कोई न कोई problem आती रहती है ये तो आप पर depend करता है, आपके प्यार पर depend करता है कि वो उन problems को overcome कर पा रहे हैं या नहीं उमीद करता हूँ ये poem आपको बसंद आई होगी दोस्तों, आज की इस video में बस इतना ही